गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में। और भाग्यम के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। साथ ही साथ हम गाइडेंस लेते हैं बहुत ही आसान से शब्दों में। अगर कोई रेमेडी भी होती है तो वो बहुत इजी रेमेडी होती है। मोस्ट ऑफ द टाइम हम जो रेमेडी प्रेफर करते हैं वो रेमेडी कौन सी होती है जो कि केवल हमारी मानसिकता को, हमारे थॉट प्रोसेस को चेंज करने वाली होती है। आप तो जानते हैं कि हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी, यदि आप नहीं जानते हैं कि कौन सा है आपका मूलांक तो एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 18 यानी कि 18, तो 1 और 8 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आता है नंबर 9। 9 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 11 सितंबर 2023। आप तो जानते ही हैं, आपको कितनी बार मैंने बताया है कि 11, 22, 33, 44 ये जितने भी अंक होते हैं इन्हें मास्टर कार्मिक नंबर कहा जाता है न्यूमरोलॉजी के हिसाब से। तो आज की जो तारीख है वो है नंबर 11, जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। हम आज की तारीख को जोड़कर अगर आज की तारीख का मूलांक निकालते हैं तो वो आता है नंबर 2। लेकिन विशेष में आज की तारीख यानी 11 11, जिसे पिलर नंबर भी कहते हैं, पिलर की हम बात कर रहे हैं, 1 और 1, यानी कि नंबर 1 की जो ऊर्जा है वो दुगनी हो गई है। नंबर 1 रेजोनेट करता है सूर्य से और नंबर 2 रेजोनेट करता है चंद्रमा से। तो कहीं ना कहीं सूर्य की डबल एनर्जी है और साथ ही साथ दोनों को मिला देते हैं तो चंद्रमा की ऊर्जा भी आज के दिन बन रही है। तो क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है 1 से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर, क्योंकि दोनों ही planet sun and moon both are very very important for this planetary system. तो आइए दोस्तों कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाते हैं, लेकिन आगे बढ़ाने से पहले मेरे एक प्रश्न मुझसे पूछा गया कि शिक्षक में और गुरु में क्या अंतर होता है। तो आज मैंने सोचा कि सभी के साथ साझा किया जाए। तो स्वाभाविक सी बात है, सितंबर चल रहा है अभी, पीछे ही 5 सितंबर को हम लोगों ने जो है शिक्षक दिवस भी मनाया है और उससे पहले जुलाई में गुरु पूर्णिमा भी आई है। अब दोनों में अंतर क्या है, तो देखिए, शिक्षक कौन होते हैं? शिक्षक वो होते हैं जो हमें शिक्षा देते हैं, हमें बताते हैं, सिखाते हैं। लेकिन गुरु, गुरु होते हैं जो वास्तविकता में हमें दीक्षा देते हैं, अट्यूनमेंट जिसे कहा जाता है, जो कहीं ना कहीं परमात्मा की ऊर्जा को हमारे भीतर प्रविष्ट कराते हैं और परमात्मा की ऊर्जा के साथ-साथ अपना तप भी हमें देते हैं। कुल मिला के कहा जाए तो एक गुरु जो है वो शिष्य के भीतर ही उतरता है। और हमारे यहाँ कई समुदायों में, कई पंथों में गुरु शिष्य परंपरा जो है वो चली आ रही है, जो कि काफी प्राचीन है, जिसमें कि गुरु अपने शिष्य को एक मंत्र देते हैं। वो केवल एक मंत्र नहीं होता। देखिए, हम जितने भी लोग इस दुनिया में मौजूद हैं, हम सभी अपने आप में शक्तिशाली हैं, हम पावर्स को अपने साथ लेकर पैदा हुए हैं, लेकिन कुछ ही लोग हैं जो कि उस पावर को जागृत कर पाते हैं, एक्टिवेट कर पाते हैं, अपनी शक्ति के साथ समन्वय हासिल कर पाते हैं। तो ऐसे में जो गुरु का जो रोल होता है वो क्या होता है कि आपकी उस पावर को, यानी कि आपके उस प्लग को सॉकेट में लगा देना। तो वास्तविकता में परमात्मा के साथ वो आपको उस मंत्र के द्वारा कनेक्ट करते हैं, उस ऊर्जा को आपके भीतर प्रवेश कराते हैं और साथ ही साथ अपना तप भी देते हैं। तो आइए बिना देर किए अपने कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाते हैं और ये बोलते हुए कि आप सभी के भीतर जो गुरु विद्यमान है उन्हें हम प्रणाम करते हैं और कार्यक्रम की आज शुरुआत करते हैं। 11 सितंबर 2023 मूलांक एक के लिए माँ भगवती क्या हमें बता रही हैं और हमसे कहा जा रहा है, फर्टिलिटी का कार्ड है, आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। विशेष तौर पर जो लोग बेबी प्लान कर रहे हों या संतान के पक्ष से एक शुभ समाचार आपको मिल सकता है। साथ ही साथ कहा जा रहा है कि हमारे किसान भाई जो हैं उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। और साथ ही साथ अगर आप कोई ऐसा कार्य करना चाहते हैं, कोई नया कार्य आरंभ करना चाहते हैं, कोई नया प्रोजेक्ट आप करना चाहते हैं, कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है। आप किसी भी अच्छे दिन की शुरुआत कर सकते हैं, पैसे का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कुल मिला के आज के दिन की ऊर्जाएं आपके फेवर की हैं, इसका सदुपयोग करें। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए मां भगवती हमसे क्या आज कह रही हैं 11 सितंबर 2023 के लिए। और हमसे कहा जा रहा है, मदर अर्थ का कार्ड है। मैं देखती हूँ कि पिछले काफी समय से मूलांक दो के जातकों को एनवायरनमेंट के लिए कार्य करने के लिए कहा जा रहा है। मूलांक दो के जातकों से स्पेशली कहा जा रहा है, क्योंकि देखिए आज की तारीख का जो मूलांक है, जो जोड़ है, वो भी नंबर दो है। तो आपको क्लियर कहा जा रहा है कि मूलांक दो के जो जातक हैं वो कहीं ना कहीं भावुकता से भरे होते हैं और उनकी साइकिक पावर भी बहुत ज़्यादा होती है। तो ऐसे में जो ये लोग हैं वो जन कल्याण के कार्य बहुत अच्छे कर सकते हैं। कोई भी ऐसा काम जिसमें जन कल्याण की भावना हो, पृथ्वी के, पर्यावरण के किसी भी प्रकार से कल्याण का कार्य है, मूलांक दो के जातकों को विशेष तौर पर उसके लिए बनाया गया है। तो आज के दिन आपको क्या करना है, ऐसा कोई भी कार्य करना है जो पर्यावरण के संरक्षण के लिए हो या धरती के संरक्षण के लिए या धरती पर मौजूद किसी भी जीव के कल्याण के लिए हो, ऐसा कोई ना कोई कार्य अवश्य करें।
आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही है 11 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है प्रॉस्पेरिटी का कार्ड है, अबंडेंसिया, भगवती की कृपा आज आपके ऊपर है, लक्ष्मी की कृपा आज आपके ऊपर है। कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है। जो भी किसी नए प्रोजेक्ट में आप हाथ डालेंगे आपको सफलता अवश्य मिलेगी, रिजल्ट प्राप्त होगा। यह अबंडेंस ना केवल आ, हम वित्तीय मामलों में देख रहे हैं बल्कि स्वास्थ्य लाभ भी देख रहे हैं, सामाजिक रूप से आपका मान सम्मान प्रतिष्ठा भी आज के दिन बढ़ने वाली है। कुल मिला के एक, एक ऐसा दिन है जहां पर आप हर प्रकार से अपने आप को संतुष्ट महसूस करने वाले हैं। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 11 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है गो आउटसाइड। आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा मानसिकता जो आपकी है वो इस वक्त थोड़ी ब्लॉक्ड है, मतलब कहीं ना कहीं आपकी जो एनर्जीज है ना, emotional and mental energies are blocked right now. आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं या बहुत ज़्यादा पास्ट में आप हैं, है ना, पुरानी किसी चीज़ को लेकर आप सोच रहे हैं, आपके अपने कार्य को लेकर, आपके अपने पद को लेकर हो सकता है आप सोच रहे हो, सोसाइटी में अपने स्टैंडर्ड को लेकर सोच रहे हो। आपको डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं, प्लीज़ आप ये सबसे अपना आपको कट कीजिए। पास्ट इज पास्ट, आज के दिन पर फोकस कीजिए, थोड़ा बाहर निकलिए, अपनी विचारधाराओं को ब्रॉड कीजिए। आपके पास जो टैलेंट है उसमें जो अभी तक आप करते आ रहे हैं, जो पुराना ढर रहा है उसको हटा दीजिए, कुछ नया सोचिए, कुछ नया प्लान कीजिए, आज के समय के हिसाब से सोचिए, सफलता जरूर मिलेगी, बशर्ते कि आप केवल पास्ट में आज ना अटके रहें। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 11 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है ब्लॉसमिंग का कार्ड है, परमात्मा आपको गाइड कर रहे हैं कि अभी तो आपने चीजों की शुरुआत की है, पिछले कुछ समय में ही आपने कुछ नया आरंभ किया है या अपने ऊपर फोकस किया है, अपने ग्रोथ के लिए आप काम कर रहे हैं। तो ऐसे में आज का दिन जो है वो आपकी ग्रोथ ही का ही है, मतलब कुल मिला के गति, एक गति है आपकी ग्रोथ होने की, लेकिन उसमें आप कुछ भी करके प्रेशराइज करके आज ही हो जाए कल ही हो जाए ऐसा नहीं कर सकते, हड़बड़ाना नहीं है, सही समय पर ही सही चीज़ आपको प्राप्त होगी। डिवाइन टाइमिंग पे भरोसा रखें। आज का दिन ग्रोथ का है, एज यूजुअल जैसा चल रहा है वैसा चल रहा है, कुछ नया खास नहीं है और कुछ भी बुरा नहीं है, सब कुछ है, बिल्कुल अच्छा है। कुल मिला के थोड़ा सा पेशेंस रखने की आपको आवश्यकता है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, माँ भगवती क्या बता रही हैं आज 11 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है वाह, लक्ष्मी माँ की कृपा है, और क्या चाहिए आपको। तो कहीं ना कहीं आज का दिन भी और आने वाला कुछ समय भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक है और आपको धन लाभ होगा। आप जो कर रहे हैं या कुछ नए आइडियाज़ या कॉन्सेप्ट पे आप काम कर रहे हैं, अब उस पर ग्रोथ का जो समय है वो है। आपको कहीं ना कहीं रिजल्ट प्राप्त हो, लक्ष्मी की कृपा है तो स्वाभाविक सी बात है वित्तीय संबंधी मामलों में उछाल आएगा। यदि आप व्यापारी हैं तो कार्य में जो है वो तेजी आने वाली है, तो आपको कुल मिला के हर प्रकार से आज सुख सुविधा प्राप्त तो होगी। एक आपको विशेष कहा गया है कि अपने पार्टनर का सम्मान अवश्य करें, अपने पार्टनर को प्रसन्न जरूर रखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 11 सितंबर 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, वाइट तारा माँ का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो रहे हैं, आपकी जो एनर्जीज है वो बहुत सेंसिटिव हो रही हैं। हो सकता है कि आपको आज स्वास्थ्य की दृष्टि से आज आपका दिन अच्छा ना हो, कहीं ना कहीं आप बहुत डाउन फील करें, आज आपकी एनर्जीज बहुत डाउन हो सकती हैं, बेचैनी है, फ्रस्ट्रेशन बनी रह सकती है, क्रोध आ सकता है। तो परमात्मा आज आपको क्या कह रहे हैं कि थोड़ा सा आज आपको शांत इतना हो सके प्रोफाइल रखें, बहुत ज़्यादा लोगों से आज आपको इंटरैक्ट नहीं करना है, उतना ही करना है जितना कि आपको ट्रिगर ना करे, आपको प्रभावित ना करे, उतना ही आपको रखना है। आज के दिन जितना हो सके फोकस करें शांति पर, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आवश्यकता पड़ती है तो किसी की सहायता आप ले सकते हैं। आज क्या गाइड कर रही हैं आज 11 सितंबर 2023 के लिए और मूलांक 8 के लिए हमको कहा कार्य आज करने जा रहे हैं, करेंगे, या किसी प्रकार का कोई विचार आपके मन में चल रहा है, परिवार के आपके आसपास की जो परिस्थिति है वो आपको कुछ चैलेंजिंग लग रही हो, लेकिन उसका जो रिजल्ट है भले के लिए होगा। जो कुछ भी हो रहा है, जैसा भी हो रहा है, उसमें आपका भला ही निहित है। रखें, आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें आज माँ क्या कर रही हैं 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है साइकिल एंड रिदम का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है आप ऐसा देखेंगे कि सुबह के टाइम पर आप बहुत ज़्यादा जो है एक्टिव फील कर रहे हैं, फिर आपको बहुत लो लेजीनेस है, फिर आप कुछ एक्टिव फील कर रहे हैं। तो आज का जो दिन है, आज की जो ऊर्जाएं हैं वो उतार चढ़ाव वाली बनी हुई हैं, इसलिए कोई एक कोई भी विशेष कार्य तभी करें जब आप कुछ बैलेंस सा महसूस कर रहे हो, अदरवाइज आप सही समय के लिए उसे टाल दें। आज का जो दिन है वो अपने आप को किसी भी प्रकार से संतुलन में रखने का है, बैलेंस में रखने का है, जो बहुत ही आपके लिए आज आवश्यक है। जो भी कोई कार्य करें, कोई नए कार्य में हाथ डाल रहे हैं, या अगर आप कोई भी ऐसा कार्य कर रहे हैं जहां पर कि आपकी बुद्धिमत्ता का परिचय आपको देना है, तो कम कम से कम ऐसा समय आप चूज करें उस मीटिंग के लिए या उस कार्य के लिए जब आप मानसिक रूप से, भावनात्मक रूप से पूरी तरह से कंट्रोल में हो। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आपके भीतर बैठे पक को मेरा प्रणाम।